लोगों को सेहत मन्त वफिट रखने में उनकी आहर की अहम गुमी का होती है व्यस्त रुटीन के कारण लोगों की शाररिक एक्टिविटी दिन प्रति दिन कम होती जा रही है जिसकी वजा से ली गई कैलरी फैट में चेंज होकर पेट के आसपास के हिस्सों में नजर आने लगती है अकसर लोग वजन कम करने में लगे रहते हैं लेकिन सबसे अधिक जो समस्या आती है वो है पेट के आसपास की चर्भी को हटाना क्या आप जानते हैं कि कुछ लोग मोटे नहीं होते हैं लेकिन उनके पेट के आसपास काफी चर्बी जमा हो जाती है पेट पर जमा फैट ना सर्फ आपकी सेहत बिगारता है बल्कि यह आपके लुग को भी खराब करता है तो इसलिए आज हम आपकी लिए लाए हैं पेट पर जमा चर्बी को कम करने के आसान वो असरकारी उपाए तो चलिए देखते हैं पेट की चर्बी को कम करने के कुछ ट्रिक्स खाने के बाद पानी पीने से बचे अक्सर देखा गया है कि खाना खाने के बाद लोग धेर सारा पानी पी लेते हैं जो कि पेट निकलने का मुख्य वजाओ में से एक है खाने के अंत में पानी पीना उचित नहीं है बलकि एक देड़ गंडे बाद ही पानी पीना चाहिए अगर आपको ज्यादा प्यास लग रही है तो खानी के बाद बस एक कब हलका गुनगुना पानी पीए थोड़ा थोड़ा करके खाए तीन आइटम खानी के जग़़ा थोड़ा करके कई बार खाए हर दो गंडे में कुछ न कुछ खाते रहे इससे शरीर का मेटबॉलिजम तो ठीक रहता ही है साथ ही पुर्जा का स्तर भी बना रहता है खाने में प्रोटीन के मात्र बढ़ाए ये पाचन में ज्यादा समय लेते है और पेट देड तक भरा रहता है अंडे का सफेद भाग, फैट फ्री दूर, वर दही, ग्रिल्ड फिश और सबजिया आपको स्लिम वर फिट बनाईगी शहद है फाइदे मन जैसे कि हम सब जानती है शहद गुनों की खान है या मोटापा कम करने में भी कारगार है रोजाना सुबर, गुनगुने पानी में शहद मिला कर पिए नियमित रूप से इस प्रक्रिया को अपनाने से आपको जल्द ही असर दिखाई देनी लगेगा ग्रीन टी पिए अगर आप चाई पीने की बहुत शौकीन है तो आप दूर के चाई के बजाए एंटी ओक्सिदिन से भरपूर ग्रीन टी या फिर ब्लाक टी पिए इसमें थाइनाई नामक अमीनो एसेड होता है जिससे दिमाग में ऐसे केमिकल्स का स्त्राप करता है और आपकी भूप पर कंट्रोल करता है मौर्निंग वॉप करें फिट रहे रोजाना सुबर सेर पर जाए और रात के खाने के बाद भी सेर करना न भूले इससे पेट और कमल की अतिरिक कैलरी कम हो जाती है क्यूंकि नियमित रूप से सेर पर जाने से 25% कैलरी बर्न होती है पेट जल्दी कम करना है तो 30 मिनिट के वॉप सेशन रखे लगातार स्पीड से ना चल सके तो बीच में इंटरवल ले भोड़ी देर टेजी से चले और फिर स्पीड कम कर ले उपवास करे यदि आप खाने पीने के बहुत शौकीन है और अपने इस आदत से भी परिशान है तो इसका सबसे आसान तरीका ये है कि आप सफता में कम से कम एक बार उपवास जरूर करें आप चाहे तो सफता में एक दिन लिक्विट पधार्तों पर भी रह सकते हैं जैसे की पानी, नीमो पानी, दूज, जूस, सूप, इतियादी या किसी दिन सिर्फ सलात या फल भी ले सकते हैं नींद पूरी करें संतुलित आहर वव्यायाब के साथ पूरी नींद लेना भी जरूरी है नींद पूरी न होने पर थनाव बढ़ने वाले हॉर्मोन्स रिलीज होते हैं जो आपको खाने के लिए प्रेरित करते हैं जिससे पेट की चर्बी भी बढ़ती है रात में 6-7 गंडे सोने वाले लोगों में पेट का फैट कम होता है इससे ज्यादा या कम लीन लेने वाले लोगों को तोंद की समस्तिया ज्यादा होती है योग आसन है जरूरी कमर और पेट कम करने के लिए आप नियमित रूप से सुभा उठकर योग करें वैसे भी आप योग से निरोग रह सकते हैं लेकिन खास कर आप ऐसे आसनों को करें जिनसे आपके पेट और कमर को कम करने में मदद मिले रोजाना सूर्य नमस्कार की सभी क्रियाय करें भुजंगासन, पजरासन, पदमासन, शल्भासन, इतियादी आज कर लोगों की सबसे में परिशानी उनके पेट की चर्बी हो गई है इसलिए आज हमने इस वीडियो में आपको कुछ ऐसी चीज़े बताए जिसे करने से आपके पेट की चर्बी कर्म हो जाएगी अगर आपके पास भी कुछ ऐसे ट्रिक्स है जिससे पेट और कमर की चर्बी कम की जा सकती है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करें ओकी गाइस तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसको लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए थांक्यू